हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ये 8 नवंबर का जो पेपर आज सुबह की पारी में हुआ था उसकी cut off के बारे में। लगातार विद्यार्थियों के कमेंट आ रहे हैं कि सर ऑफ cut off क्या रहेगी, सबको उत्सुकता लगी हुई है। विद्यार्थियों ने अपने पेपर भी मिलान कर लिया है। तो अब हम इसमें जानने वाले हैं cut off के बारे में। ये 8 नवंबर का जो फर्स्ट पारी का जो पेपर हुआ था उसकी cut off के बारे में हम जानने वाले हैं। ये देखिए एक सौ चौपन विद्यार्थियों के द्वारा कमेंट करके जो अपने मार्क्स बताए गए हैं उनके आधार पर ये आकलन तैयार किया गया है। तो ये एक मोटा मोटा अनुमान है कि cut off क्या रहने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में कमेंट करके अपने मार्क्स भी बताएं ताकि और ज़्यादा अनुमान लगाया जा सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे शुरुआत करने से पहले सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पेपर कैसा था, पेपर का जो लेवल है वो कैसा है। कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं ये हार्ड लेवल का था, कुछ कह रहे हैं ये सरल था। तो इसके बारे में हम सभी पार्ट के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे राजस्थान जीके वाला जो पोर्शन था वो कैसा था। तो देखिए राजस्थान जीके के जो क्वेश्चन थे ज़्यादातर इजी थे, कुछ क्वेश्चन ज़रूर कंफ्यूज वाले थे। जो राजस्थान जीके के अलावा के जो क्वेश्चन थे वो उन्होंने ज़रूर विद्यार्थियों को परेशान किया। राजस्थान जीके के ज़्यादातर क्वेश्चन बहुत ही इजी थे। तो आपको मैं वो ऐसे 10-12 क्वेश्चन ऐसे बता देता हूँ जिस जो उन्होंने विद्यार्थियों को परेशान किया, जिसके कारण ये cut off का जो लेवल है वो कैसा रहेगा वो तय करेंगे। तो हम वो क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि पूरे तर्क के साथ हम आंसर की देखेंगे तो आप संतुष्ट हो पाएंगे। क्योंकि कम रहेगी तो किस वजह से रहेगी, कितने मार्क्स रहेगी, तो इसका कारण हम देखेंगे। तो राजस्थान जीके में और जीके के जो कुछ क्वेश्चन थे जिन्होंने अभ्यर्थियों को परेशान किया वो क्वेश्चन थे, आइए हम देखते हैं। देखिए जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन पैदा करने वाले ऐसे क्वेश्चन, एक तो जो क्वेश्चन थे वो सन वाले क्वेश्चन थे, जिसमें हम जानते हैं सन वाले क्वेश्चन वो ज़्यादा विद्यार्थियों से परेशान हुए। एक ये क्वेश्चन है कि सौर न्याय व अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था, तो ये ज़्यादातर विद्यार्थियों को नहीं आया है, ज़्यादातर विद्यार्थियों ने इस क्वेश्चन को छोड़ा है और किसी ने किया है तो भी उसके गलत हुआ। तो एक क्वेश्चन ये था। और और भी देखते हैं, एक क्वेश्चन था ये 128 नंबर वाला, राजस्थान भारत में किसका प्रमुख उत्पादक नहीं है। तो इसमें देखिए ये ज़्यादा कठिन तो नहीं है, लेकिन इसमें ज़्यादातर विद्यार्थी ए और डी ऑप्शन को लेकर कंफ्यूज रहे। तो एक क्वेश्चन ये था इक्यानवे नंबर वाला, भारत की पुरुष हॉकी टीम ने एशियाई खेलों का स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था? तो इसमें कुछ विद्यार्थी 2016 करके आए, लेकिन इसका राइट ऑप्शन डी जो सॉरी सी वाला है 2014। तो ये क्वेश्चन भी विद्यार्थियों में कंफ्यूजन पैदा की थी। और इसके अलावा भी और भी क्वेश्चन है जिनके बारे में मैं आपको बता दूं। कंप्यूटर वाले क्वेश्चन भी जो विद्यार्थी थे उनके लिए परेशानी भरे रहे थे। कुछ क्वेश्चन इजी थे लेकिन कुछ क्वेश्चन कठिन भी थे। इसमें देखिए ये क्वेश्चन भी कठिन था। भारत के चार परमाणु संयंत्रों के स्थान दिए गए हैं, उनको उत्तर से दक्षिण तक जमाना था, तो सारे बच्चों को इन स्थानों का पता नहीं था, इस कारण इसमें भी कन्फ्यूज रहे थे। और एक ये राज रवि वर्मा जो त्रावणकोर के थे, ये त्रावणकोर कहाँ हैं इसके बारे में भी जो पढ़ने वाले विद्यार्थी उनको आ गए। ये क्वेश्चन इजी है, लेकिन जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए ये थोड़े, जो पढ़ने वाले नहीं हैं उनके लिए थोड़े कठिन थे। और जो ज़्यादातर जिन अभ्यर्थियों के अच्छे मार्क्स थे वो ज़्यादातर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में सेलेक्ट हो चुके हैं, तो इसमें ज़्यादा cut off भी जाने की उम्मीद नहीं है। और इसके अलावा जो कठिन जो क्वेश्चन आंसर है वो अभी हम इसमें देख रहे हैं। इसके अलावा हम देखते हैं जो क्वेश्चन कंप्यूटर के क्वेश्चनों ने भी बड़ा परेशान किया। इसमें ये क्वेश्चन सामान्यतः लैपटॉप में प्राय निम्न में से किसकी संभावना नहीं होती है, ये ये वाला क्वेश्चन में भी विद्यार्थी कंफ्यूज रहे। यानी कुल मिला के हम ये कहें ये कहें कि जो राजस्थान जीके था उसका लेवल कैसा था, तो राजस्थान जीके तो इजी था, लेकिन जीके में ही कुछ क्वेश्चन ऐसे थे, कुछ ही पाँच सात क्वेश्चन नॉर्मल ऐसे थे जो किसी भी अभ्यर्थी को नहीं आए, और आपकी मेरिट भी कम रहेगी, इसकी वजह भी मैं आपको बता दूंगा। और कंप्यूटर के जो क्वेश्चन आंसर यानी राजस्थान जीके का पेपर हम समझे तो इजी लेवल का था। कंप्यूटर के क्वेश्चन इस बार थोड़े से दूसरी पारियों की तुलना में इस बार थोड़े से घुमा फिरा कर आए थे, तो इसमें भी उनका जो कंप्यूटर वाले क्वेश्चन है उसका लेवल एवरेज लेवल था। रीजनिंग के क्वेश्चन रीजनिंग के क्वेश्चन ईजी लेवल के थे, और जो वुमेन और जो क्राइम वाले बाल अपराध से संबंधित जो क्वेश्चन थे वो उनमें थोड़ा कुछ क्वेश्चन उसमें कठिन लेवल के थे। यानी कुल मिलाकर ये माने तो एवरेज लेवल का था। अगर पेपर का पूरा लेवल देखें तो पूरा पेपर एवरेज लेवल का ही था, यानी इसमें कठिन नहीं, कठिन क्वेश्चन कम थे, सरल ज़्यादा क्वेश्चन थे। लगभग यानी यूँ कहें लगभग 80 क्वेश्चन हर विद्यार्थी के लगभग सही है, 80 क्वेश्चन के आसपास सभी विद्यार्थियों के सही है। और देखिए यहाँ आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, इसकी वजह बता देता हूँ, क्योंकि जो ये पेपर थोड़ा पिछले पिछले पेपरों की तुलना में थोड़ा सा एक कठिन लेवल का था। और ये मैं आपको बता चुका हूँ कि ज़्यादातर जो पिछले जो rajasthan police constable के पेपर की मेरिट हाई जाती थी, लेकिन इस बार इतनी हाई नहीं जाएगी, क्योंकि जो पढ़ने वाले बीएड वाले विद्यार्थी जो इसमें बाजी मारते थे, जो जिनकी अच्छी तैयारी थी, वो फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के जो पद थे उनमें सेलेक्ट हो चुके हैं, तो उन्होंने इस बार एग्ज़ाम नहीं दिया। और जिनकी थोड़ी अच्छी खासी तैयारी थी वो अब इस राजस्थान constable में सेलेक्ट होने वाले हैं। उनके अलावा भी जिनकी अच्छी तैयारी वो सेलेक्ट हो जाएंगे।
तो ये जो पेपर की बात कर रहे हैं तो ये पेपर एवरेज लेवल का था। आइए जो cut off क्या रहने वाली है जिसका सभी इंतजार कर रहे हैं, तो cut off जनरल की cut off देखें तो 115 क्वेश्चन, ये देखिए 115 क्वेश्चन जिसके राइट आंसर है उसका श्योर इसमें सिलेक्शन होने वाला है। और इसमें सॉरी ये देखें जो मेल, एक तरफ मेल की दी गई एक तरफ फीमेल की दी गई है, तो आप ये समझे जो मेल की जो cut off है वो 117 क्वेश्चन के आसपास रहने वाली और फीमेल की 115 है। ये आप समझें इसको, जो फीमेल की cut off है वो 115 क्वेश्चन के आसपास रहने वाली, यानी ये आपको इससे कम भी जाएगी, पाँच क्वेश्चन कम रह सकती है, लेकिन वो दौड़ के लिए फिजिकल की तैयारी के बाद जब अंतिम मेरिट बनेगी तो ये अंतिम मेरिट वाली स्थिति होगी। आप अगर हंड्रेड एक सौ दस क्वेश्चन के आसपास भी आपके बन रहे हैं तो भी आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, लेकिन जो मेन मेरिट होगी उसमें संभावना नहीं रहेगी। तो ये फाइनल cut off बता रहा हूँ मैं, जनरल की 117 और फीमेल 112 15 के आसपास रहेगी। ओबीसी 112 क्वेश्चन और ओबीसी फीमेल 110 क्वेश्चन। बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की, तो जो ईडब्ल्यूएस है उसकी cut off रहेगी 105 क्वेश्चन और फीमेल की रहेगी 100 क्वेश्चन। इतनी ही cut off रहने वाली है। जिनके इतने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं उनको अभी से फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। आप देखें एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी के 100 क्वेश्चन और फीमेल के 96 क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। इनको आप नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपका एक क्वेश्चन आधे मार्क्स का था तो इनका आधा करेंगे तो आपके वो नंबर आ जाएंगे। इसी प्रकार देखें एसटी, तो एसटी कैटेगरी की जो अच्छी स्थिति वाले जो अभ्यर्थी उनके 90 क्वेश्चन अगर राइट हो रहे हैं काट पीटने के बाद तो आप सेलेक्ट हैं। और एसटी फीमेल की cut off 83 मार्क्स रहने वाली है। अगर यहाँ पर हम देखें कि सेफ जोन की सभी कैटेगरी की जो अभ्यर्थी है, सेफ जोन वाली क्या स्थिति है, कौन से अभ्यर्थी जिनका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है, एक सेफ जोन हमने निकाला तो यानी कि 120 क्वेश्चन जिसके भी राइट हो रहे हैं तो उसका श्योर सिलेक्शन है, उसको फिजिकल की तैयारी कर लेनी चाहिए, फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। लेकिन यहाँ देखिए 100 क्वेश्चन या 105 क्वेश्चन जिनके भी राइट है उनको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। फिजिकल की तैयारी के बाद जो अंतिम मेरिट है वो आपके पाँच, पाँच या छः नंबर, पाँच छः नंबर ऊपर नीचे रह सकती है। ये मोटा मोटा अनुमान हमारे द्वारा बताया गया है और ये वीडियो मैंने आपको बताया कि जो अभ्यर्थी है उनके द्वारा कमेंट किए गए मार्क्स के आधार पर तैयार किया गया है। तो चलिए कुछ विद्यार्थी आपको कह सकते हैं कि इससे ज़्यादा जाएगी, लेकिन इससे 120 क्वेश्चन से ज़्यादा जाने की संभावना किसी भी स्थिति में नहीं है। तो चलिए आज का हमारा ये अनुमान इतना ही था। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।